नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूँ मनीषा। आज मैं आपको बताऊँगी कि सुहागन स्त्रियाँ किन चीज़ों का शेयर कदापि ना करें, जिससे कि हमारे सुहाग पर बुरा प्रभाव पड़ता है, यानी कि जो हमारा सुहाग होता है उसकी भी शेयरिंग कहीं ना कहीं से हो जाती है, जो हमें प्रत्यक्ष रूप से दिखाई नहीं पड़ती है। और इन चीज़ों का शेयर आप अपने भाभी, अपनी ननद या फिर कहीं भी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। जैसे हमारी कुछ चीज़ें पर्सनल होती हैं, जैसे कि हमारे टॉवल, हमारे सोप, जो हम इसे यूज़ करते हैं, स्वास्थ्य की दृष्टि से ये हानिकारक होता है। इसी तरीके से जो सुहाग की चीज़ें होती हैं, यदि हम उसे किसी के साथ शेयर करेंगे तो उससे हमारे शरीर पर, हमारे स्वास्थ्य पर गलत प्रभाव पड़ेगा, जिनका मैं अभी आगे वर्णन आपको करूँगी कि किन चीज़ों की शेयरिंग हमें कभी भी नहीं करनी चाहिए। जैसे माथ में लगी बेंदी, जिसे हम मांग टीका भी कहते हैं, जो हमारी शादी में आता है, उसे आप किसी के साथ कभी भी शेयर ना करें। आपकी भाभी हो, आपकी जिठानी है, कोई भी आपके रिश्ते में कितना भी प्रेम क्यों ना हो, लेकिन इन चीज़ों के लिए आप कभी शेयर ना करें, नहीं तो आपके सुहाग पे इसका गलत प्रभाव पड़ता है, यानी कि आपका जो पति का प्यार होता है वो भी कहीं ना कहीं शेयर हो जाता है। और जो हमारी सिंदूर की डिब्बी होती है, जिससे हम सिंदूर लगाते हैं, उसे भी कभी भी किसी के साथ आपको शेयर नहीं करना चाहिए। इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान दे के आप अपने सुहाग की लंबी उम्र कर सकती हैं। दोस्तों, जो माथे पर लगी बिंदी होती है, उसे भी आपको कभी भी अपने माथे से निकाल के किसी को नहीं देना चाहिए कि आपने बहुत ही प्रेम में किसी में भाव बस आके आपने अपने माथे से निकाल के किसी और को देंगे तो इसका जो प्रभाव होता है गलत हो जाता है। और जो अपने हाथों में आपने चूड़ियाँ पहन रखी हैं, उसको भी उतार के किसी के हाथों में आपको नहीं देना चाहिए। वो मैचिंग की हो या फिर कैसे भी हो, किसी भी तरह की चीज़ें आपको सुहाग की कोई भी चीज़ अपने शरीर से अलग करके किसी और को नहीं देना चाहिए, वो थोड़ी ही देर के लिए क्यों ना हो। इन बातों का ध्यान रखें और इनका शेयर आज से कभी ना करें। आ, अपना जो गले में मंगलसूत्र होता है उसकी शेयरिंग भी आपको नहीं करना चाहिए, वो क्षणिक मात्र के लिए ही क्यों ना हो, लेकिन इसका शेयर आप कभी भी ना करें। गले का जो मंगलसूत्र होता है हमारे पति के लंबे उम्र की निशानी होती है, इसलिए इसकी शेयरिंग से बहुत ही गलत असर पड़ता है। और जो नोज रिंग होती है, जिसे हम नथ के नाम से जानते हैं, इनका भी शेयरिंग कभी भी नहीं करना चाहिए। आप इसे पर्सनल रखें, ये आपकी शादी की चीज़ें हैं, सोलह श्रृंगार के अंतर्गत आती हैं, तो इनका खास ख्याल रखें। और जो शादी के वक्त आपको चूड़ियाँ पहनाई जाती हैं, आपकी विदाई होती है, जिसे आप चूड़ा भी कहते हो, इसका भी शेयरिंग कभी नहीं करना चाहिए, इसे एक वर्ष तक सुरक्षित रखें। और आप मेहंदी लगा रहे हैं कभी तीज त्योहार में या फिर ग्रुप में, तो अपने हाथों से लगा के, कभी क्या होता है बहुत ज़्यादा आपके हाथों में गिर गई है तो आप लगा के किसी और को ना दें, इससे भी बहुत गलत प्रभाव पड़ता है। इन सारी बातों का आपको हमेशा ध्यान देना चाहिए और इससे आपके जो सुहाग होता है उस पे असर पड़ेगा। मैं आपको बार बार इसीलिए रिपीट करना चाहती हूँ कि आप इसे ध्यान दें और कभी शेयर ना करें। जो पाँव में पहनने वाला बिछुआ होता है, इसको भी अपने पाँव से उतार के कभी आपको अलग, यानी कि पाँव से निकाल के डायरेक्टली किसी और को नहीं पहनाना चाहिए। इससे भी गलत प्रभाव पड़ता है। ये हमारे शास्त्रों में सारी चीज़ें वर्णित हैं दोस्तों। अभी हम फैशन के दौर में कभी मैचिंग के लिए या फिर कभी प्रेम के लिए या फिर ऐसा सोचते हैं कि सामने वाले के मन में कैसा प्रतीत होगा, इन सारी बातों को ध्यान न देकर और हम शेयरिंग करने लगते हैं और अपनी छोटी छोटी चीज़ें एक दूसरे को हेल्पिंग नेचर की वजह से भी दे सकते हैं। तो अगर आपको पता है कि इनको देने से हमारे सुहाग पर गलत प्रभाव पड़ेगा तो उसे आप कभी भी नहीं शेयर करिए और ये आपके लिए ठीक नहीं होगा। ऐसे ही हमारे भाग्य के बढ़ाने के लिए जो और भी चीज़ें होती हैं, जैसे कि घड़ी घड़ी हमारे वक्त का संकेत होता है, इससे हमारे अच्छे बुरे वक्त की पहचान होती है। आप अपनी घड़ी किसी के साथ भी ना शेयर करें और अगर आपका वक्त बदलने वाला होगा तो आप नोटिस करिए कि आपका जो घड़ी है या आप नहीं लेंगे या फिर आपको कहीं से गिफ्ट मिल जाएगी। कहीं ना कहीं किसी बहाने से आपके वक्त बदलने के साथ साथ आपकी घड़ी भी बदल जाती है। तो आप इसको ध्यान दें और अपने वक्त को बदलते हुए ज़रूर देखें। और जो हैंकी होती है, जिसे हम रुमाल भी कहते हैं, इसे भी किसी और का आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ना भी कभी किसी से मांगे और ना ही अपनी किसी को दें। इन छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखें, इससे आपके स्वास्थ्य पे बहुत गलत प्रभाव पड़ता है। यदि आप इन चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो स्वास्थ्य होगा वो धीरे धीरे बिगड़ने लगेगा और उसका जो संकेत है आपको स्वयं पता चलेगा यदि आप इसको ध्यान देंगे तो। दोस्तों, इन बातों का आप अवश्य ध्यान दें और जो आपकी जो बेडरूम होता है, आपका बेड जो पर्सनल रहता है, उसे भी आप किसी के साथ शेयर ना करें। कितनी भी मजबूरी है, आप किसी के घर गेस्ट बन के गए हैं या फिर आपके घर कोई गेस्ट आया है, किसी भी तरह की प्रॉब्लम है, आप उसे और तरीके से अरेंज कर सकते हैं, बट आपका जो पर्सनल बेडरूम है आप उसे किसी के साथ भी शेयर ना करें। ऐसा कहते हैं इन चीज़ों की शेयरिंग करने से हमारा जो पति का प्यार होता है वो भी शेयर हो जाता है। और जो शादी का जोड़ा होता है जिसको पहन के हमारा विवाह होता है, फेरे होते हैं, उनको भी हमें किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। कितना भी इमरजेंसी हो क्यों ना हो, आप इन चीज़ों की शेयरिंग कभी भी ना करें, इससे बहुत ही गलत प्रभाव पड़ता है। और दोस्तों, स्वास्थ्य के लिहाज से भी आँखों में जो काजल लगाया जाता है, सोलह श्रृंगार के अंतर्गत ये भी आता है और हमें नज़र से भी बचाता है। तो अभी तो सब लोग पेंसिल काजल का यूज़ करते हैं, तो आप उसे कभी भी ना शेयर करें क्योंकि इससे इन्फेक्शन भी फैलने का खतरा रहता है, क्योंकि ये हम आँखों में टच करके लगाते हैं तो हर आँखों में अलग प्रकार से एक कुछ भी हो सकता है, तो आप एक दूसरे का लगाएंगे तो इन्फेक्शन भी हो जाएगा और इन चीज़ों का शेयर भी सोलह श्रृंगार के अंतर्गत आता है, तो आपके सुहाग पे भी गलत असर पड़ेगा।
तो इन छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखें और अपने सुहाग को, अपने प्रेम को, अपने मधुरता को अपने पर्सनल ही रहने दो तो ज़्यादा अच्छा है। तो दोस्तों, ये थी कुछ खास बातें जो मैंने आपके साथ शेयर करी। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक.